नमस्कार मैं रफी और आप देख रहे हैं डियनेन इंडिया अश्मे शेहर को विदानसवा अध्यक्स वासुदेर देवनानी लगाता विकास कारियों की प्रगर्ति के लिए नई नई सोगात इते आ रहे हैं जहां इसी के तेहत विदानसवा अध्यक्स वासुदेर देवनानी ने कुलकडा इस्तिक मंगलम अपार्टमेंट के पास महाना परताब खुशकर वाया कोटडा दाहर सेन इसमारक तक वनोसर घाटी से कोटडा मार्क होते वे प्राइवेट बस इस्टेंट तक सड़क की निर् जहां आमजन कुछ समय से तूटी-फुटी सड़कों के कारण परिशाने का सामना कर रहे थे इनि को देखते वे लगातार उत्र विदानसवा शेत्र में विकास कारियों में गती लाने के लिए A.ड.S.A. सड़क निर्मान की सुईकर्ति लेकर सड़क निर्मान उधगाटन किया गया है बताया कि अजमेर में पाने की समस्याओं को देखते वे सरकार द्वारा 600 क्रोड रुपे की लागत राशी स्विकर्थ की गई है साथ ही बिसलपुर में अजमेर के लिए इंटेक वेल बनेगा उनके लिए भी आदेश आ गए हैं अजमेर में तीन रिजर्वायर ब कहीं योजनाओं वो परियोजनाओं का उधगाटन किया जाएगा तथा अगले साल तक तक तकरीबन सारे प्रोजेक्ट कम्प्लीट कर लिए जाएंगे शहर में लोगों की समस्याओं के सामधान किये जा रहे हैं जिसके तैत खादिम होटल का नाम बदल कर अजमेरू किया फाइस अगर जिल का नाम बदलना रजिस्तर का काम है जहां रजिस्तर पर इसके लिए लगातार बाचित की जा रही है इस संपुन कारी के लिए देवनानी ने भाशपा कारी करताओं पाशदो सही जन परती नीदियों का अभार विर्थ किया फिर में सडकों के निर्मान की प्रिक्रिया तेज गतिशे शुरू हुई उसके आधार पे लगवग अजमेर उत्तर में 30 करोर से अधिक राशी की 100 के आसपा सडकें बनने जा रही है कुछ कम लंबाई की है कुछ अधिक लंबाई की है उसी के तहत आज एक शेत्र के अंदर माराना प्रताप से पुष्करोर वाया कोटड़ा दार से निस्मारक तक और नोसर घाटी से कोटड़ा मार प्राइविट बासर्चन होते हुए सडक के निर्मान का काम इसमें लगबग 6 करोर 68 रुपे खर्चोंगे उसके आज हमने श्रीकने किया है और सबसे पहली जो इनकी डिमांड थी कि तेलंगान हाउस निरस्तो वह भी निरस्त हुआ और आज खादिम होटल का नाम भी चेंज हो करके और अजय मीरू होटल बना है तो निरंतर हम एक एक प्रगती शित्र में करते जा रहे हैं इसके लिए मैं निश्रूत के जनता का हमारे जन प्रतिजियों का और हमारे पार सागर्व पहले प्रस्ताव को लोगों ने नगर निगमें भीजवाया था और डी सी के पास तक जाने के प्रक्रिया चुरू हुए लिए यहां के इस तरका नहीं है इसके नाम का चेंज राज्य सरकारी कर सकती है राज्य सरकार को मैंने प्रस्ताव दिया है और प्रक्रिया में है और लगता का आगारी को समय में वा प्रकेर भी बहुत जालती। नक्सों के साथ परतिक वार्ड पर वार्ड संख्या इंगित की गई, फिर भी अस्पताल परशाशन को और नवाचार करने के तहट अब अस्पताल में एने बीच की गाइडलाइन के तहट दिशा सूचक संखेत बोड लगाए गए हैं, जहां ये बोड पांच डारेक्शन को इंगित करते हैं, मरीचों को CT scan, X-ray, sonography, MRI, blood bank, central bank की जानकरी मिल सके और अपने समय की बेवचे खपत को वो बचा सके, अधिशक ने बताया कि प्रशाशन द्वारा नवाचार करते वे आगे भी fire exit direction का बोड लगाये जाएगा, जिससे की मरीच को आग जिसी इस्तिती में ख खड़े रहने की समस्या से निजात दिला सके, अभी ये token system, HOD, medicine कमरे पर लगाया हुआ है, जो काफे हद तक सफल हो रहा है। में हमने वार्ड लगाये, वार्ड के directions कहां पर है, हर वार्ड में हमने नए कमरे नंबर डलवाये कि कहां कमरा नंबर कौन सा है, उसके बाद भी लग रहा था कि अभी भी कुछ करने की जरूत है, तो हमने जो NABH के guideline से, उस guideline के according हमने क्या करा है, कि directions हमने बता दिये, जिसे अजमे के भी के कॉल नगर इस्तित, शुद्दा के विशेश विध्याले में, दिव्यांग चातर चातरों दुआरा विशेश प्रोग्राम के तहट अजमे के पिपिन बर्मणी इस्तानों पर बर्मन के लिए ले जाया जा रहा है, जहां इसी के तहट स्कूल के सागर भर्मन के लिए लाया गया, स्कूल के चातर चातरों दुआरा देश के तदा अशमेर के पहले इलेक्ट्रोनिक कुरूज में बर्मन किया गया, स्कूल के तीस चातर चातराओं ने इलेक्ट्रोनिक कुरूज की सवारी का आनन्द दिया, सुब्ता के विशेश विध्य बच्चे कर सकते हैं यह भी गड़ सकते ही बच्चे कर आएं अब जो आए इनको जो आनसागर में अभी इस्टार्ट हुआ है किसी ने इनको बुलाया बच्चो को कि हमारे साथ आये हैं बच्चे एंजोई करें जासे आए हैं शुप्ठा के बच्चे हैं इंडियूजन प्रोग्राम चलता है जिसके ताहरे जगा जगा जाते हैं बच्चों कुंप्रोज के सामने आज बारत के पहले एलेक्टर क्रूज के इंड़ा अज बहुत मज़े कर रहे हैं आज पहली बारता नोने चांस दिया है घ जमाय स्कूल से 30 बच्चे आएं यहां रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए जल्द हाजर होंगे खबरों के नए सफर के साथ झाल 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 साथ नसीरबाद इस्तिось श्री गोविन सिंग बूर्जर चाज़के महावःतेऩाले नसीरबाद और भार विकास परिशद स्तानी शाकते से इंट थौः उथान में मिशूलct स्वास्ते जांश्रीविर का आईजन महावःतेऽ motion ng me जिसमें 22 लोगों को परामश दिया गया, जिसमें महाविध्याले की विध्यारती और स्टाफ के लोग शामिल थे गोविन सिंग गूर्जर राज के महाविध्याले नसेराबाद की राश्टी सेवा योजना शिविर परभारी डोक्टर रंजना अगरवाल ने बताया के महाविध्याले में राश्टी सेवा योजना के साथ दिवस्य विशे शिविर के चोथे दिन कम्यूनेटी सर्वेस की भावना के तहट निशुल्क स्वास्ते चांश शिविर का आयोजन किया गया है जिसमें विध्याले के अध्यापक स्टाफ और विध्यार्थियों सहित पुल बयासी लोगों को शहरी आयुश्मान आरोग्ये मंदिर के चिकितसक विकास शोधरी ने स्वास्ते परिक्षन कर उचित परामश दिया तथा आवशक्ता अनुसार उन्हें निशुल के दवाएं भी उपलब्द करवाई गई। स्वास्ते परिक्षन के दुरान विभीन जाचों के साथ सामान्य मोसमी विमारियों से समधित दवाईयां भी शिवीर के माधिन से निशुल वित्रित की गई। शिवीर का शुभारम, मा भार्ती और स्वामी विवेकानन्द के चित्रों के समक्ष दी परजलेत कर किया गया। महविध्याले की प्राचारे सोनाली गोयल ने स्वास्ते को सबसे बड़ा धन बताती हुए कहा कि स्वस्त रहकर ही देश की सची सेवा की जात सकती है। कारिक में 29 नवंबर को भार्त विकास परिश्रत के सहयोग से महविध्याले परिश्रत में स्वेच्चिक रप्तदान शिवीर का भी आयोजन किया जाएगा। झाल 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 पार्स वेलफेर संस्थान के तत्वा उठान में वही बार को पुशकर के पुरानी रंगजी मंदिल में बारवत चिकित्सा एवं स्वास्ते जांश शिविर आयोजीत किया जाएगा शिविर में अजमेर जैलेन के परिष्ट चिकित्सकों के साथ साथ अमेरिकावे अपरवासी भार्तिय डॉक्टर्स द्वारा हाई बीपी, डायबिटेज, कॉलेस्ट्रोल, स्तन कैंसर, चर्म रोक, अर्थिराइट्रीज, पाचन, आधी बीमारियों की रोकियों की निश्वल के लिए उचित परामर्ष देंगे, इसके अलावा विभिन रोग विशेशगे शिविर में सेवाई देंगे, अधेक्ष इश्वर डीडवानिया ने बताया कि शिवर सुबह 9 बजे शुरू होगा, तता शाम 4 बजे तक चलेगा, इस दोरान जरुतमन मरीजों को निश्वल के लिए केम्प कर रहे हैं, इस केम्प में हम सभी जांच करेंगे, ब्लड प्रेशर, डाइबीटीज, हार्ट की कोई बिमारी हो, और इसके अलावा किसी को डाइजेशन की प्राबलम हो, और इस बार हम दो स्पेशल प्रोजन भी रख रहे हैं कि हमारे साथ डाक्टर लेला गरवाल होंगी, ये कैंसर स्पेशलिस्ट हैं, और खास करके इस्तन कैंसर के लिए अमेरिका में अच्छी स्पेशलिस्ट हैं, ये भी जांच करेंगी और सला देंगी, उसके साथ साथ जेलन हास्पिटल से डर्मेटालोजी जो चर्म रोग है ना, उसके भी स्पेशलिस हों और यह सब सुईधा रंगी मंदिर के खास जो अनन्द प्रसाद की गनेडी वाला है उनकी कृपा से हो रहा है और सब तरह के साधन होंगे मरीजों के लिए और जो भी जांच पटाल हो सकती हो हम करेंगे उसके अलावा दवाइयां भी देंगे जिन लोगों गरीब लोग हैं जिन लोगों को दवाइयां के सुईधा नहीं हैं उनको हम खास खास दवाइयां वो भी प्रदान करेंगे ब्रेस कैंसर कभी कभी शुरू में खाली गांट बहुता है और कुछ प्रॉब्लम नहीं होते गांट में दर्द भी नहीं होता है तो इसलिए बहुत जरूरी है कि अपने जो जनाना लोगबार हैं वो अपनी ब्रेस को फील करें और अगर कोई गांट नजर आए तो तुरूंत जाच करवाएं और यह बोल रही हैं यहां पर इंडिया में अपने स्क्रीनिंग इता ची तरह से नहीं होता है वहां अमेरिका और विदेशों में तो मैमोग्र यह एक्सरे लेते हैं ब्रेस का उससे जांच हो जाती है तो यहां भी अगर जिन जनाना लोगों को तकलीफ हो गांट वांट हो तो इसका इमीजर जांच करानी चाहिए क्यों अगर सुजू में जांच करानी तो इसका इलाच बहुत अच्छी तरह सकता है यह जो इसका इतल को स्बीन जोशी पांट पातिवाट दक्सा भी है प्रस्सों काईना रच्प्स साथ and I hope to be able to give education about breast cancer in this period. What is the difference between America and India about women, especially in breast cancer? Well, it's very important to be aware of your body, and I think there might be some differences in the understanding of screening and catching breast cancer very early. And so, knowing the signs of breast cancer is an important first step in diagnosing. What is the primary symptom of breast cancer? Sometimes breast cancer may present with a lump in the breast, or a change of the skin, or the shape, or enlargement of the lymphoma. Bhaartya Sanskriti mein kala ka baut hii meheto-punistahan hai. Patik vikti mein koji na koji kala hooti hai. Kala samaj mein samman wajeevan jienne ka jariya bant sakti hai. Kathak ka hii, to Kathak nirthi bhaart ka shastri nirthi hai, और Kathak shabd ka arth, Kathak ko nirthi ki rukna prashtut karna hai. Ajmerke, Sushna ke andre istit open theater me, Nirthi anjali akadmii ki oor se, Kathak darpan karikram ka aoyujan kiya gaya, 60 nirthi aang nao ne ranga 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 prashtutiyan dhi. Karikram ka shubharam, maasra swati ki pooja archanak ke saath kiya gaya. Nanii balikau ne, guruvandana karthi wae Kathak nirthi kiya, इske baad, Shri Krishna ki lilao, और gharma ori pradishyaan jyesee gitao par kathak nirthi kiya. Karikram me, upshastriya aur shastriya nirthi nirthi nye sama baan dhiya. Bari-bari 26 prashtutiyan dhi gheyi. Guru mala parik nye bataya, ki karikram me, 5 saal ki bachiyon se lhe kar, 65 saal tuk te ayovar ki mahiilao nye, 1 sae bada kar, 1 prashtutiyan dhi. Bari-bari, kul 26 prashtutiyan dhi gheyi, jinnye dhek, darsak anandit ho uthe. Manz sanchalan vartika sharma nye kiya, Ayojin karthi suraish parik nye bataya, ki nirthi anjali, kathak kala, kendr samithi, pariagraat, sangeet samithi se juri hai. Bari-bari-bari-bari-bari-bari-bari Bari-bari-bari-bari-bari-bari-bari Bari-bari-bari-bari-bari